लेकिन आप इस हत्यार से किसे बचाते हैं, इससे जरूरी और कुछ नहीं होता एक तो तेरे पास जमीन का पटा नहीं है, और नहीं राशन कार्ड है, यहां तक की वोटर लिस्ट में नाम तक में इनके काजी क्या है इसमें, देश को आजाद हुए पचास साल हो गये, लेकिन इनके पास एड्रिस प्रूफ तक नहीं है कौन सा कानून कहता है कि एक आदमी पर एक ही केस लगाओ, हर बकरे पे दो-दो केस ठोग दो राइने, बच्या बचाओ उस लगने चाहे कितने भी पीडितों हर एक को इनसाफ के लिए लड़ने का हक है, और इस अदालत का फर्ज है कि वो उने इनसाफ दिला है राजा करना मौसुकुटी और इडुटपन, यह किनों है विच्वल उफंडर्स है जो चोरी हमने नहीं कि उसे कबूल है कैसे हसाफ मैलोड्स पुलीस ने हर कदम पर कोट से छूट का है उस देवर उसने बेचे उसके अमरे बस एविडेंस है तीनों फरार हो गए उसका एविटनस भी है चोरों को ट्राइवल बताकर पॉलिटिक्स मत कीजे मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कोई गलती कर रहा हूँ यह केस नहीं एक स्कांडल है यह लोकल पुलीस के हाथों में होना ही नहीं चाहिए इस केस को CBI को सौफ दीचे अरा सच क्या है पुलीस बतातो नहीं है इस सच के पीछे नजाने कितने जूट है हमें CBI इंक्वाइरी चाहिए माई लॉट्स यह केस तो दिन बादिन उलश्टा ही जा रहा है स्यम तक पॉंचने से पहले इस केस को बंग करना होगा वैसे भी गुनेगारों का साथ अकसर कई लोग दिया करते हैं सर बेगुनाहों का कौन देगा उन्हें हमी से उम्मीद है पल भरमत चारों जोपड़िये को जला दूगा गंतंत्र को इस तेश में बचाने के लिए कभी-कभी ताना शाही की सरूरत पढ़ती है चंद्रो कानून तो अंधा है पर अगर आज ये कोट गूंगा भी हो गया तो मुश्किल हो जाएगी चंद्रो और दस दिन में कौन से राज खुल जाएंगे मैं चाहता हूं उस मासूम आदिवासी औरत को इंसाफ मिले कोट इंसाफ नहीं करेगी तो मैं सडक पर उत्रूंगा शिर्फ कानून ही मेरा हत्यार है दाट्स अल